तो भाई लोग कैसे हो तो स्वागत आपका एक और नी वीडियो में और दोस्तों काफी दिनों के बाद आज मैं आपको एक थीम की वीडियो बना कर दे रहा हूं और आज की थीम आपको ये काफी पसंद आने वाली है आज हम देखेंगे iOS 14 की थीम जिसको अब अपने किसी भी MI के फोन के अंदर अपलाई करके उसका लुक और फीचर्स को इंजॉय कर सकते हैं तो बताओंगा इसी थीम के बारे में तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये थीम पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत बूलेगा और अगर आप हमारे चैनल पे नहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह की और वीडियो को पाने के लिए तो आज जो हम थीम के बारे बात करेंगे वह आपको बहुत पसंद आने वाली है क्योंकि दोस्तों ये एक थर्ड पार्टी थीम नहीं है ये थीम आपके थीम इस्टोर पे अवेलबल है जो कि आप अप अप्लाइ कर सकते हैं इसका नाम डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रख है वहाँ पर जाकर आप चैगाउट कर सकते हैं बिल्कुल लेटर्स तीम है जिसके बारे में आपको किसी ने नहीं बताया होगा तो इसको सिंपली आपको अपने फोन के अंदर डाउनोड करने ना है ज्यादा साइज भी नहीं है और काफी सारे फीचर्स आपको इसके पसंद आएगा because everything is perfect अगर आप देखते हैं यहाँ पर navigation buttons की बहुती awesome चेंज हुआ है बहुती बढ़िया लग रहा है या फिर इसका यह animated widget बहुती ज्यादा अच्छा है या फिर battery इंडिकेटर या Wi-Fi इंडिकेटर या फिर wallpaper या फिर दोस्तों icon packs आप यहाँ पर देख सकते है इसमें आप दोस्तों widget को यूज़ कर सकते हैं जैसे की notes वगेरा जिससे की आपको phone iOS 14 की तरह लगे तो मैंने भी इसको यूज़ कर रहा है तो इसका look आप देखे काफी आपको बड़े लगेगा अगर आप देखते हैं दोस्तों settings के अंदर जा करके तो यहाँ पर भी section divide है और अगर आप इस तरह से phone को देखते हैं तो complete iOS लगता है जैसा लगता है कि हमने पने phone के अंदर iOS को install कर रखा है देख सकते हैं सब कुछ change है control center और iTunes मतलब बहुत ही बड़े है change आपको यहाँ पर देखने को इसमें मिल जाता है इसके बाद दोस्तों बात करें कुछ औ आपको toggles दिखते हैं और इसके अलाबा background में आप देखें पूरा आपको blur background मिलता है और एक काफी बड़ा clock आपको यहाँ पर मिल जाती है brightness control भी बिल्कुरी अलग है तो यह भी status bar भी एक best part कह सकते हैं आप इस theme का और आपको काफी जादा दोस्तों यह पसंद भी आएगा और अगर बात करें कुछ odd changes की जैसे की dialer app, dialer app में जाकर आप देखते हैं यहाँ पर आप चाहें देखें के context को या फिर dialer app को या फिर आपकी calling screen को complete iOS वाला आपको chain यहाँ पर मिल जाएगा, messaging के अंदर भी जाते हैं तो इसके अंदर भी आपको इसी तरह का change मिलेगा, बह मेरी तरफ से इस theme को 5 में से 5 स्टार क्योंकि यह दोसरो one of the best theme है, जैसे कि आप यह आप यह आपर देख पार है, तो make sure आप इसको apply अपने phone में जरूर करेंगे, बात करें lock screen की, तो वहाँ पर भी कुछ कमी नहीं है, complete lock screen मिलता है आपको, जिसमें आप देख सकते हैं iOS वाला से customize कर सकते हैं इसके lock screen को, और दोसरो नीचे की तरफ भी आपको कुछ shortcut देखने को मिल जाते हैं, तो काफी बड़े lock screen है, आपको charging animation भी इसमें अच्छी मिलने वाली है, और इस theme को आप अपने phone में जरूर reply कीजेगा, तो दोसरो उमीद करता हूँ आपको यह theme पसंद आई